Hello guys, welcome back to PC Wale YouTube channel and आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं amd के 5.5 Ghz के CPU के बारे में। अगर आपका CPU 5 Ghz पे खुश नहीं था और आप उसको 5.5 Ghz पे देखना चाहते हो तो मे बी amd आपके लिए कुछ लेके आ रहा है। नाउ ये 5.5 Ghz की CPU intel के 5 Ghz, क्योंकि intel के अगले जनरेशन में 5.3 Ghz के CPU आने वाले हैं। Rocket lake खतरनाक जनरेशन, स्टिल 40 नैनोमीटर पे बट खतरनाक जनरेशन, IPC इंक्रीज 18% 19% जितना भी intel लेके आएगा amd से कम्पीट करने के लिए, और amd भी हो सकता है वो intel के Rocket lake को जो है वो जवाब देने के लिए कुछ खतरनाक सा CPU लेके निकाले, जिसके की आज बारे में हम बात करने वाले हैं 5.5 Ghz। गाइस तुमने बिल्कुल सही सुना, तुम्हारे कानों में जो है वो कुछ कीड़ा वीड़ा नहीं घुसा है, बिल्कुल सही तुमने शब्द सुने हैं, 5.5 Ghz। Now कीड़ा जो है वो तुम्हारे कानों में जरूर घुस जाएगा अगर तुम डिस्क्रिप्शन में दिए गए amazon के लिंक से अगर शॉपिंग करके चैनल को सपोर्ट नहीं करते तो जाओ डिस्क्रिप्शन में दिए गए amazon के लिंक से कुछ भी शॉपिंग करो, उससे चैनल को सपोर्ट मिलता है। बाकी तुम लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जो करते हो चैनल को, उससे तो वैसे भी जो है वो सपोर्ट मिल ही रहा है। नाउ यहाँ पे देखो, आप लोगों को पता होगा कि आपकी जो 3000 सीरीज है लाइक 3600, 3700, ये जो है वो पहले की आ चुकी है, ठीक है। अभी जो आपकी सीरीज चल रही है वो है चल रही है वर्मियर सीरीज, ठीक है। इसके अंदर जो है वो आपका 5600X, 5800X, 5900X, 5950X, ये जनरेशन आपकी चल रही है और ये करंट अभी सबसे लेटेस्ट amd के CPUs है। हालांकि प्राइसिंग का प्रूजिंग का जो भी सीन है उसको अभी के लिए भूल जाओ कि ऐसी कुछ सीन चल रहा है, बट अभी के लिए ये है। हम जानते हैं कि अभी 5000 सीरीज में कुछ लो एंड के ryzen 3 या फिर ryzen का 5600 नॉन एक्स वाला इस टाइप के कोई CPU नहीं आए हैं, बट ये जो है अभी लेटेस्ट जनरेशन चल रही है 7 नैनोमीटर पे, zen 3 आर्किटेक्चर सब कुछ है इसके अंदर, और आप जो है उसको अपने AM4 सॉकेट के B550, X570, B450 updated BIOS के साथ मक्खन चला सकते हो। लेकिन आप ये बात भी जानते हो कि जनवरी जो कि 8-10 दिन के अंदर आ जाएगा आपका नया साल, नया वर्ष 2021, और हो सकता है वो इस 2020 से अच्छा गुजरे, बट उस 2021 में intel रिलीज करने वाला है अपने Rocket lake के CPU, जिसके के अंदर वो पूरा का पूरा एक नया आर्किटेक्चर लेके आएंगे। अभी तक जितने भी तुम्हारा Sky Lake, Kaby Lake, Comet Lake, Rocket Lake, Coffee Lake, जो भी सब कुछ चल रहा था, इसके अंदर एक ही आर्किटेक्चर था, वो था स्काई लेक, और वही जो है वो intel उसके अंदर कोर बढ़ाया जा रहा था, फ्रीक्वेंसी बढ़ाया जा रहा था, लेकिन बेसिक आर्किटेक्चर सेम था। AMD ने जो है वो अपने आर्किटेक्चर चेंज करे, उन्होंने पहले जेन आर्किटेक्चर था, फिर जेन प्लस आया, फिर उसके बाद उनका zen 2 आया, फिर उसके बाद अब जो है वो तुम्हारा चल रहा है zen 3। लेकिन intel वही पुरानी घिसी पिटी स्काई लेक आर्किटेक्चर को ही सेम सेम जो है वो सेम चीज़ों को बार बार घिसे जा रहा था। लेकिन अब जो है वो फाइनली intel नए आर्किटेक्चर पर जा रहा है और नए आर्किटेक्चर में तुम्हें IPC गेन्स मिलेंगे। स्टिल वो AMD की 5000 सीरीज को कम्पीट करने के बराबर नहीं होगा, एटलीस्ट जो लीक बेंचमार्क आए हैं उनके हिसाब से तो। लेकिन intel के जो ये नए CPUs आने वाले हैं, इनकी क्लॉक स्पीड जो होगी वो बूस्ट क्लॉक अप टू 5.3 Ghz तक होगी, ऐसा लेटेस्ट लीक्स के हिसाब से आया था। नाउ अब AMD अगर ऐसा कर रहा है तो आप जानते हो कि अभी का जो सबसे टॉप एंड CPU है Ryzen 9 5950X, उसकी बूस्ट क्लॉक 5 Ghz है, ठीक है, और वो इवन 5 Ghz से थोड़ा सा ऊपर तक भी बूस्ट करता है। और ये सभी जानते हैं कि amd ने फाइनली वो 5 Ghz का बूस्ट अचीव कर लिया है। Now Intel जब 2021 में अपने नए CPUs निकालेगा 5.3 Ghz की बूस्ट वाले और वो सब निकालेगा, तो amd को भी कुछ ना कुछ निकालना पड़ेगा ना। तो यहाँ पे latest leak ये आ रहा है कि 2021 में amd की नई जनरेशन आएगी जिसका नाम होगा warhol या वेयरहॉल, जैसे भी इसको प्रोनाउंशिएट करना है। ये जो होगा kind of maybe Zen plus की तरह होगा। जैसे कि आपको याद है आपका पहले फर्स्ट जनरेशन का ryzen आया था, ryzen 5 1600, 1700, 1800, फिर उसके बाद आपका आया था Ryzen 5 2600, Ryzen 5 2600X, Ryzen 7 2700। तो ये जो 1600 से 2600 ये जो जनरेशन थी ना फर्स्ट जेन से सेकंड जेन में, ठीक है, ये जेन प्लस था, पूरा जेन आर्किटेक्चर ही था, लेकिन उसके अंदर कुछ ट्वीक कर दिए थे, कुछ इन्फिनिटी फैब्रिक एंड ये सब आपकी जो कैश लेटेंसीज इन सबको लेकर थोड़े से ट्वीक करे थे ना, आपको आपको एक पूरा एक नया जनरेशन दे दिया था उस, उसके ऊपर। कोई नया आर्किटेक्चर नहीं था, आर्किटेक्चर सेम था, बस थोड़े से कुछ ट्वीक्स थे उसके अंदर। यहाँ पे जो है वो सेम एक्सपेक्ट किया जा रहा है, क्योंकि warhol की अगर आप स्लाइड देखो तो यहाँ पे आर्किटेक्चर स्टिल zen 3 दिखा रहा है, 7 नैनोमीटर की ही प्रोसेस है और PCI Gen 4 को ही सपोर्ट करता है, कुछ अलग कुछ है नहीं। 2022 में जो राफेल एक्सपेक्टेड आर्किटेक्चर है, क्योंकि amd जो है वो फेमस आर्टिस्ट के नेम जो है वो यूज़ कर रहा है, फेमस पेंटर्स के नेम यूज़ कर रहा है अपने CPUs की जनरेशन को डिफाइन करने के लिए, उसके अंदर एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि आपको पी आपको DDR5 RAM देखने को मिलेगी। लेकिन इस warhol के अंदर क्योंकि अगेन zen 3 आर्किटेक्चर बेस्ड है, तो zen 3 आर्किटेक्चर तो अभी है मार्केट में, 5600X, 5800X ये सब हैं मार्केट मार्केट में, और ये DDR5 तो सपोर्ट करते नहीं है, तो ऑफकोर्स ये भी DDR5 support नहीं करेगा, ये DDR4 RAM पे ही चलेगा। जो AMD की जो 5000 सीरीज चल रही है इसी के अंदर थोड़े बहुत ट्वीक करके, maybe cache, maybe infinity fabric, maybe कुछ स्लाइट ट्वीक्स करके, और इसकी थोड़ी जो है फ्रीक्वेंसी बढ़ा के, क्योंकि आपको याद हो जो सेकंड जनरेशन ryzen था लाइक ryzen 7 2700, 2600X में जो है वो थोड़ी बहुत फ्रीक्वेंसी भी AMD ने बढ़ाई थी। और अभी अगर तुम देखो तो AMD की जो 5000 सीरीज के CPU है ये जो है वो अपनी बूस्ट फ्रीक्वेंसी से ऊपर बूस्ट करते हैं। लाइक अगर तुम मेरा रिव्यू देखो ryzen 9 5900X का, या तुम मेरा रिव्यू देखो ryzen 5 5600X का, मैंने तुम्हें उसमें साफ साफ दिखाया कि वो CPU अपनी बूस्ट क्लॉक से भी ऊपर बूस्ट करते हैं, ईजिली बूस्ट करते हैं। तो हो सकता है AMD जो है वो 7 नैनोमीटर, क्योंकि तब तक मैच्योर वैसे ही हो चुकी है, बट और क्योंकि तुम्हें जो है वो उसके अंदर तुम्हारी जो है वो यील्ड्स बढ़ जाएं, तुम्हारी जो है वो डिफेक्ट रेट्स जो है वो कम हो जाएं, जो कि ऑफकोर्स यील्ड बढ़ना डिफेक्ट रेट कम होना एक ही बात हुई, बट तुम जो है वो और फ्रीक्वेंसीज पुश कर पाओ मे बी सेम वोल्टेज पे, तुम जो है वो intel का 5.3 Ghz को कॉम्पीट करो अपने 5.5 Ghz से। और यहाँ पे ये मैं नहीं कह रहा हूँ, यहाँ पे latest leak ये निकल के आ रहा है कि तुम देख भी सकते हो कि यहाँ पे जो है वो फेमस लीकर की तरफ से आ रहा है और इनके जो है वो प्रीवियस लीक्स जो है वो आ, सही भी साबित हुए हैं पास्ट में। तो तुम यहाँ पे देख सकते हो इस ट्वीट में लिखा भी है कि AMD Warhol 5.5 Ghz 760 plus points on CPU Z, 760 points, like crazy crazy, ठीक है गाइस, लाइक सोच के देखो एक बार कितना होता है 760। मतलब अगर तुम फ्रीक्वेंसी बढ़ा दो और थोड़े बहुत कुछ आईपीसी इंक्रीज या थोड़े बहुत आईपीसी गेन्स दे दो, तो ये मतलब एक एक नेक्स्ट लेवल का है। तो हो सकता है intel को बीट करने के लिए, या फिर intel को बीट तो वैसे अभी भी कर रहा है 5600X, लेकिन हाँ स्टॉक इशूज हैं, प्राइसिंग इशूज हैं, बट बट इवन अगर जो है वो intel अपनी नई जनरेशन में निकाल लेता है जनवरी में, तो स्टिल जो आपकी अभी 5000 सीरीज मार्केट में है वो स्टिल उसको बीट करेगी, वो स्टिल उसकी आईपीसी उससे स्ट्रॉन्ग है। बट AMD और intel के बीच में वो जो गैप है ना, जो अभी बना हुआ है, थोड़ा सा बहुत बड़ा गैप बन गया। अब AMD बहुत आगे आ चुका है, intel बहुत पीछे हो चुका है, तो वो जो गैप है ना वो intel थोड़ा पास ले आएगा। लेकिन AMD चाहता है वो बड़ा गैप बना रहे, तो हो सकता है AMD एक, एक नया रिफ्रेश निकाल दे, जो तुम्हारी जो 5000 सीरीज के जो CPUs अभी मार्केट में है इनका एक रिफ्रेश वर्जन आ जाए नए साल में। और हो सकता है एंड ऑफ कोर्स क्योंकि ये इन्हीं CPUs के रिफ्रेश वर्जन है तो इनके लिए आपको नए MOTHERBOARD चाहिए नहीं होंगे, ये सेम MOTHERBOARDS के अंदर बायोस अपडेट या फिर ऐसे ही जो है वो आपके चलने चाहिए ना। ये सब जो है वो सिर्फ एक लीक है। 5.5 GHz इंसेन यार, मतलब 5.5 GHz के बारे में किसने सोचा था आज तक। और देखो intel और AMD जो है वो अब गीगाहर्ट्ज़ वॉर इनकी चल चुकी है, क्योंकि intel जो है वो intel के 10 कोर्स तो आएंगे नहीं, मैक्सिमम 8 कोर्स होंगे, तो उनको जो है वो वो फ्रीक्वेंसी वॉर तो करनी करनी है, और लोगों को जो है वो हायर फ्रीक्वेंसी चाहिए, तो AMD भी कम्पीट करने के लिए कुछ ना कुछ तो निकालेगा, तो वो भी जो है वो हाई फ्रीक्वेंसीज के CPUs निकालेंगे, तो 5.5 GHz में भी आपको अगले साल दिख जाए। तो आगे ये सारे के सारे जो है वो लीक्स हैं, तो आपको क्या लगता है कि AMD निकालेगा नहीं निकालेगा, क्या थॉट्स हैं आपके, क्या विचार हैं? उम्मीद है तुमको वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद, टेक केयर गाइस।